नमस्कार, मैं पंकज आपका स्वागत करता हूं। आइए इस वीडियो में आपको दिखाते हैं जेरोधा का काइट ऐप से आप किस प्रकार से GTT Order को प्लेस्ड कर सकते हैं। तो जीटीटी का जो फुल फॉर्म होता है गुड्स टिल ट्रिगर, यानी कि जब तक नहीं आपका ऑर्डर प्लेस्ड हो जाता है, ट्रिगर हो जाता है, तब तक वो ऑर्डर आपका वैलिड रहता है। यानी कि लंबे समय के लिए उसका जो है जीटीटी का जो वैलिडिटी होता है वो वन ईयर का होता है। वन ईयर में यदि आपका जो प्राइस आप जो रखे हैं बाय या सेल के लिए, वो जैसे ही आपका उस प्राइस को ये वो स्टॉक जैसे ही छूता है तो उसमें आपका यदि आप बाय के लिए रिक्वेस्ट लगाए हैं तो बाय हो जाएगा, और यदि सेल के लिए आप लगाए हैं तो वो स्टॉक आपका सेल हो जाएगा। तो चलिए आपको दिखाते हैं जेरोधा में किस प्रकार से आप इसको GTT Order को प्लेस्ड कर सकते हैं। तो जो भी आपका जो है जिस भी स्टॉक में आप GTT Order लगाना चाहते हैं उसमें आपको टैप कर लेना है इस प्रकार से। अभी देखिए, अभी हम आपको दिखा रहे हैं, पूरा कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखा रहे हैं। तो जैसे कि अगर यदि आप अदानी पोर्ट्स या एक्सिस बैंक में अगर यदि आप GTT Order बाय के लिए लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको जो है वॉच लिस्ट में आपको ऐड कर लेना है। जिस भी स्टॉक को आप GTT Order के थ्रू आप बाय करना चाहते हैं या फिर सेल करना चाहते हैं, तो सेल के लिए जो है आपको जो आपका पोर्टफोलियो में जो भी शेयर है उसको आप सेल कर सकते हैं। और जो है यदि आप बाय करना चाहते हैं तो बाय कोई भी स्टॉक को आप बाय कर सकते हैं, लेकिन सेल आपको उसी को करना है जो कि आपका पोर्टफोलियो में है, यानी कि आपका बाय किया हुआ है। तो चलिए अभी हम आपको दिखाते हैं एक्सिस बैंक का आपको दिखाते हैं GTT Order किस प्रकार से आप लगा सकते हैं। तो आपको वॉच लिस्ट में आ जाना है और एक्सिस बैंक का जो है आपको ये ओपन कर लेना है, स्टॉक को इस प्रकार से ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आपको सारा चीज़ डिटेल्स यहाँ पर देखिए मिल जाता है। तो इसमें जो है क्रिएट जीटीटी, आप देख सकते हैं यहाँ पर क्रिएट जीटीटी है। तो यहाँ पर आपको टैप करना है, क्रिएट जीटीटी में टैप करना है। तो यहाँ जैसे ही टैप करते हैं तो इस प्रकार से आपको विंडोज़ एक मिल जाता है, देख सकते हैं यहाँ बहुत सारा ऑप्शन है। तो चलिए आपको बताते हैं पूरा डिटेल से किस प्रकार से आप इसको ऑर्डर को लगा सकते हैं। तो यहाँ जैसे टाइप है, इसमें आपको बाय में लगाना है, और अगर यदि आपका बाय किया हुआ है तो उसको आप सेल भी कर सकते हैं, सेल साइड में आपको आ जाना है। तो यहाँ भी हम आपको बाय का बताते हैं। तो यहाँ पर जो है बाय का यहाँ पर पहले आपको बताते हैं, सेल का बाद में आपको बताएंगे। तो चलिए यहाँ बाय में आ जाते हैं। तो यहाँ बाय का यहाँ पर आपको रहने फर्स्ट ऑप्शन में आपको बाय यहाँ पर चूज कर लेना है। उसके बाद ट्रिगर टाइप सिंगल है तो सिंगल में ही आपको रहने देना है। उसके बाद जो है यहाँ ट्रिगर प्राइस, ट्रिगर प्राइस आप यहाँ पर ट्रिगर प्राइस और यहाँ जो है बाय प्राइस, ये दोनों आप सेम भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोनों को जितना भी आप बाय करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पर सेट कर लेना है। अभी जैसे एक्सिस बैंक 722 पर ट्रेडिंग कर रहा है, तो यदि हम चाहते हैं कि ये जो है स्टॉक यदि आता है 600 पर आता है तभी हम इसको बाय करेंगे। तो यहाँ पर यहाँ पर रेट जो है ट्रिगर प्राइस 600 कर दिए, और जो बाई प्राइस है इसको भी हम यहाँ पर 600 कर दे रहे हैं। और उसके बाद जो है क्वांटिटी, तो क्वांटिटी मान लीजिए अगर यदि आप क्वांटिटी करना, मान लीजिए आप फाइव क्वांटिटी खरीदना चाह रहे हैं या फिर अगर यदि पचास क्वांटिटी खरीदना चाहते हैं तो जो भी क्वांटिटी है आपको यहाँ पर क्वांटिटी डाल देना है। तभी हम जैसे कि पाँच डाल रहे हैं अभी, तो यहाँ पर हम पाँच डाल दिए हैं। तो ये जो है, जो इसका जो अमाउंट हो गया छः सौ, छः सौ इंटू फाइव जो है, ये अमाउंट जो है आपका होल्ड हो जाएगा। तो वो अमाउंट आपको अपना ट्रेडिंग अकाउंट में रखना होगा। चलिए यहाँ पर सारा चीज़ ये कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आपको लिमिट सी एन सी रहेगा, ये सब सारा चीज़ ऑर्डर में आपका लिमिट रहेगा, प्रोडक्ट में सी एन सी रहेगा और जो क्वांटिटी है जो अपना मन मर्जी जितना भी आप बाय करना चाहते हैं उसको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है प्राइस जो है, जिस प्राइस में आप ऑर्डर लगाना चाहते हैं उस प्राइस को यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। तो ये देख सकते हैं ये जो है ये कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए स्वाइप, यहाँ पर आपको स्वाइप इसको इस प्रकार से कर देना है। तो जैसे ही स्वाइप करते हैं तो क्रिएट जीटीटी यहाँ पर आपका ऑर्डर प्लेस्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अभी जो है हम इसको प्लेस्ड कर दे रहे हैं। देखिए ये जो है, देखिए ये ऑर्डर जो है ये प्लेस्ड हो चुका है। तो इसको, इस ऑर्डर को देखने के लिए आपको यहाँ पर ऑर्डर्स में आ जाना है। ऑर्डर्स में आने के बाद ऊपर में देखिए आपको यहाँ तीन ऑप्शन मिल जाता है, ओपन है, एक एग्जीक्यूटेड है, उसके बाद जीटीटी है। यहाँ जीटीटी ऑप्शन में आपको आ जाना है। तो देखिए यहाँ पर जो है एक्टिव शो कर रहा है और ये जो एक्टिव जो रहता है ये आपका वन ईयर तक आपका एक्टिव रहता है। उसके बाद ही ये जो है ऑर्डर कैंसिल हो जाता है। यदि साल भर में ये ट्रिगर नहीं होता है, बाय नहीं होता है, तो ये ऑर्डर आपका कैंसिल हो जाएगा। तो यही है, इसी प्रकार से आप GTT Order जो है क्रिएट कर सकते हैं बाय का। चलिए आप सेल का आपको दिखाते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर है बजाज कंज्यूमर का, यदि हम सेल करना चाहते हैं, ये जो है ये स्टॉक मेरा यहाँ पर बाय किया हुआ है, तो यदि हम चाहते हैं इसको सेल करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको टैप करना है बजाज। जैसे कि आपको पोर्टफोलियो में आ जाना है, जो भी स्टॉक है सारा स्टॉक आपको यहाँ पर शो होने लगेगा। तो यहाँ देखिए बजाज कंज्यूमर का जो है मेरे पास पचास स्टॉक है, तो इसको हमको यहाँ पर अगर इस GTT Order क्रिएट करना है तो यहाँ पर आपको टैप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए सारा डिटेल्स मिल जाता है स्टॉक का। तो यदि आप चाहते हैं इसको सेल करने के लिए तो यहाँ पर आपको आ जाना है क्रिएट जीटीटी। यहाँ क्रिएट जीटीटी में जैसे ही आप टैप करते हैं देखिए ये ऑटोमेटिक यहाँ पर जो है ये सेल साइड में यहाँ पर फिल्ड हो चुका है। अब सिर्फ आपको अमाउंट डालना है। यदि आप चाहते हैं कि अमाउंट जो है हम इसको 200 में बेचना चाह रहे हैं तो यहाँ पर हम 200 को रेट का रेट यहाँ पर ट्रिगर में और जो प्राइस है इसमें भी 200 फिल कर देंगे। तो इस प्रकार से ये मेरा 200 जैसे ही बजाज कंज्यूमर का जो स्टॉक है उसका भाव जाएगा 200, तो ये मेरा सेल आउट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ये सेल में ही रहेगा, देख सकते हैं। और ट्रिगर तो यहाँ पर आप सिंगल इसको कर सकते हैं, सिंगल में ही आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सिंगल में ही आपको कर देना है। तो यहाँ पर जो है प्राइस हम 200 का यहाँ पर इंटर कर देते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पर सेल ऑर्डर जो है 200 में लगा के इसको हम यहाँ पर इसको स्वाइप टू सेल में यहाँ पर हम स्वाइप कर देते हैं। तो ये ऑर्डर जो है प्लेस्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं फिर ऑर्डर्स में यहाँ आपको आ जाना है। तो देखिए यहाँ पर जो है दोनों ऑर्डर यहाँ पर शो कर रहा है, देख सकते हैं बाय का और सेल का दोनों ऑर्डर यहाँ पर शो कर रहा है। तो यही था। इसी प्रकार से आप अपना जो है जेरोधा का काइट ऐप से इसी प्रकार से GTT Order को प्लेस्ड कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और इसी प्रकार वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।